दोस्तों, आज हम देखेंगे India post payment bank account को कैसे ओपन करते हैं। दोस्तों, जैसे एयरटेल पेमेंट बैंक है, पेटीएम पेमेंट बैंक है, उसी तरह इंडिया पोस्ट एक ऑनलाइन पेमेंट बैंक है। लेकिन India post payment bank account को पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट के साथ लिंक करके आप सभी फिजिकल बैंकिंग सर्विस को यूज़ कर सकते हैं। एंड ये एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है। तो चलिए जानते हैं India post payment bank account को ऑनलाइन कैसे ओपन करते हैं। दोस्तों, पहले गूगल प्ले स्टोर से India post payment bank mobile banking app को डाउनलोड कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है। देन ओपन करने के बाद यहाँ पे ओपन योर अकाउंट का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। अभी हमें अकाउंट को ओपन करना है। पहले अपना mobile number and PAN card number देके कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। आप यहाँ पे जो भी मोबाइल नंबर देंगे वो बैंक के साथ लिंक हो जाएगा। अगर आपके पास पान कार्ड नहीं है तो आप यहाँ पे डिजिटल सेविंग अकाउंट को ओपन नहीं कर सकते हैं। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को दीजिए एंड सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिए। देन आधार कार्ड नंबर को दीजिए, नीचे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिए। देन दोस्तों, आपके आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को देख के सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिए। दोस्तों, अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो ओटीपी नहीं आएगा एंड यहाँ पे आप अकाउंट ओपन नहीं कर सकते हैं। अभी दोस्तों, अकाउंट ओपनिंग के लिए पर्सनल एंड प्रोफेशनल डिटेल्स को फिलअप करना होगा। यहाँ पे personal information, PAN and communication address, nominee details, additional information and account information है। पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन के ऊपर क्लिक करके mother name, father name, email ID को देके सेव कर दीजिए। Then PAN and communication address में भी सभी इन्फॉर्मेशन को देके सेव कर दीजिए। उसी तरह nominee details, additional information and account information देके सेव कर दीजिए। दोस्तों, यहाँ पे नॉमिनी डिटेल्स मैंडेटरी नहीं है, इसलिए आप नॉमिनी को रजिस्टर कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन सेव करने के बाद कंटिन्यू का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कीजिए। देन फिर से आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को दीजिए एंड सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिए। देन ऐसा एक रिव्यू आएगा, सभी इन्फॉर्मेशन को एक बार चेक करके कंफर्म के ऊपर क्लिक कीजिए। देन आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा एंड आपको account number, customer ID, SMS के थ्रू या ईमेल के थ्रू भी मिल जाएगा। अभी India post payment bank account open हो गया है। अभी हमें इस ऐप में लॉगिन करना है, इसलिए फिर से आपको ओपन कीजिए। देन यहाँ पे लॉगिन नाउ का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। Then account number, customer ID, date of birth and mobile number दे के नीचे रजिस्टर के ऊपर क्लिक कीजिए। उसके बाद एम पिन को सेट कीजिए। Then bank register mobile number पे ओटीपी आएगा। ओटीपी सबमिट करने के बाद आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। अभी आप सभी तरह का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे रुपे डेबिट कार्ड का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको अपना वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाएगा। इसी डेबिट कार्ड के थ्रू आप सभी ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, ये डिजिटल सेविंग अकाउंट सिर्फ एक साल के लिए वैलिड है। एक साल के बाद आपको नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस जाके फिंगरप्रिंट वेरिफिकेशन के साथ फुल केवाईसी करना होगा। अभी जो ये अकाउंट है ये सिर्फ ई केवाईसी का अकाउंट है। फुल केवाईसी करने के बाद आपका अकाउंट रेगुलर सेविंग अकाउंट हो जाएगा।
अगर आपने एक साल के अंदर फुल के नहीं किया तो एक साल के बाद आपका अकाउंट क्लोज हो जाएगा एंड कुछ चार्जेस आपको देना होगा। दोस्तों India post payment bank account को आप Paytm, PhonePe and Google Pay में लिंक करके सभी यूपीआई ट्रांजेक्शन कर सकते हैं एंड सभी यूपीआई एप्लीकेशन में भी इस बैंक को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह आप India post payment bank account को ऑनलाइन में ओपन कर सकते हैं। एंड ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो वहाँ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.